सो गाइस, इस वीडियो के अंदर स्टार्टिंग का जो तीन चीजें तो वो तो ऑलरेडी आपको आता होगा, बहुत बार आपने सुना भी होगा, बट फटाक से मैं इसको फटाफट फटाफट मैं कंप्लीट करूंगा, क्योंकि इसके बाद इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज है वो हमारा कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव जो आप लोगों के लिए नया है। फिर इसके बाद हमारे types of forces जो मुझे बताना है, और बाकी चीजें न्यूटन लॉ तो आपने बहुत बार सुना है, एट स्टैंडर्ड में हमने सुना है, नाइन्थ में सुना है, नाइन्थ में तो हमारा फर्स्ट चैप्टर ही था। फिर भी थोड़ा फटाक से एक ओवरव्यू हम ले लेते हैं। फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ के थ्रू क्या बताया था न्यूटन ने? न्यूटन ने फर्स्ट लॉ के थ्रू ये बताया था कि अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, अगर कोई बॉडी मोशन में है तो मोशन में ही रहेगा। जब तक उस पर एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स एक्ट नहीं होता तब तक अपने स्टेट को चेंज नहीं करता। ऐसा ही उसका फर्स्ट लॉ के थ्रू न्यूटन ने बताया था। और न्यूटन के इंपॉर्टेंस में ही फर्स्ट लॉ में भी यही आता है कि इनर्शिया के बारे में बताया जाता है कि बॉडी के अंदर एक इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है जो उसको रजिस्ट करती है स्टेट को चेंज करने के लिए। जैसे अगर ये बॉडी रेस्ट में है तो भाई रेस्ट में रहेगा, इसको स्टेट चेंज करने के लिए रजिस्ट कर रहा है, और ये जो प्रॉपर्टी इसके अंदर है वह है इनर्शिया एट अ रेस्ट। अगर कोई बॉडी मोशन में है तो कंटिन्यू मोशन में ही रहेगा, और मोशन से रेस्ट में जाने के लिए उसकी बॉडी उसको रजिस्ट करती है, रोकती है, और जो उसके अंदर प्रॉपर्टी है उसको बोलते हैं इनर्शिया एट अ मोशन। समझ में आया? पर अगर मुझे उसके स्टेट को चेंज करना है, अगर बॉडी, अगर मान लो बॉडी ये रेस्ट में, अगर मुझे इसको मोशन में लाना है तो मुझे क्या करना पड़ता है, इस पे एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स लगाना पड़ता है। तो यही न्यूटन बाबा के फर्स्ट लॉ के थ्रू है, और इंपॉर्टेंस में भी यही दिया हुआ है। अब सेकंड लॉ की अगर मैं बात करूं तो सेकंड लॉ में ये बोला गया था कि, कि जितना ज्यादा हम फोर्स अप्लाई करेंगे उतना ज्यादा बॉडी का मोमेंटम क्या होता है, चेंज होता है। जितना फोर्स लगाएंगे उतना मोमेंटम क्या होता है, चेंज होता है, लीनियर मोमेंटम चेंज होता है। अब लीनियर सर हमने तो नाइन्थ स्टैंडर्ड में सर मोमेंटम पढ़ा था, भाई अब बड़े हो रहे हो ना, अगले साल एंगुलर मोमेंटम पढ़ोगे, टेंशन मत लो। अभी है, अगर अभी समझना है तो राहुल प्रदीप सर ने बताया, जाके पढ़ सकते हो। तो मैं थोड़ा ये बता देना चाहता हूँ कि rate of change of momentum, सबसे पहले मोमेंटम क्या होता है, it is a product of mass and velocity. Okay, mass and velocity को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जो वैल्यू मिलेगा वो किसका होता है, मोमेंटम का। ओके, सो अब हमें ये सेकंड लॉ के थ्रू क्या बताया गया था, rate of change of momentum, मतलब final momentum minus initial momentum. Okay, ये कितना चेंज होगा, जितना ज्यादा हम फोर्स लगाएंगे, जितना ज्यादा बॉडी पे फोर्स लगाएंगे उतना उसका मोमेंटम ज्यादा चेंज होगा, जितना फोर्स लगाएंगे उतना मोमेंटम ज्यादा चेंज होगा। तो इसीलिए यहाँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोला हुआ है। Okay, rate of change of momentum is directly proportional to applied force. अब गाइस जब भी प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं तो दो चीजें लगती, इक्वल और कांस्टेंट। दोनों में से एम एम कॉमन हमने निकाल लिया, अंदर बचा v minus u upon t। अब देखो गाइस ये तो आप सब पता है ये किसका एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है, तो ये, और k की वैल्यू हमने यहाँ क्या ले लिया, वन ले लिया।
ओके, कांस्टेंट की वैल्यू वन ले लिया तो ये हमारा बन गया मास इंटू एक्सेलरेशन। ये देखो एक फॉर्मूला भी है जनरली जो आप यूज करते हो। तो न्यूटन बाबा ने अपने सेकेंड लॉ के थ्रू यही बताया था। देखो इस आपको एरिस्टोटल के बारे में भी याद होगा। एरिस्टोटल ने क्या बताया था कि अगर कोई बॉडी कंटिन्यू मोशन में रहना चाहती है, कंटिन्यू यूनिफॉर्म मोशन में रहना चाहता है, मतलब जय जय जिस मोशन में था उसी मोशन में रहना चाहता है, तो उसे लगातार लगातार एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत पड़ेगी, जबकि ये रॉन्ग था, सही नहीं था। जैसे न्यूटन ने बताया था कि अगर बॉडी मोशन में है तो मोशन में ही रहेगा, वो अपने अपने मोशन को चेंज नहीं करेगा, जैसा है वैसा ही रहेगा। पर एरिस्टोटल ने क्या बोला था, जैसा है वैसा रहने के लिए उसे क्या चाहिए रहता है, कंटिन्यू क्या देना पड़ता है, एक्सटर्नल फोर्स देना पड़ता है। समझ में आया? तो इन चीजों को न्यूटन ने करेक्ट किया था, ये बातें याद रखना। एरिस्टोटल, एरिस्टोटल ने हमें गलत बताया था कि अगर बॉडी को कंटिन्यू यूनिफॉर्म मोशन में रखना, यूनिफॉर्म मतलब जैसा अगर फाइव मीटर फाइव की फाइव की स्पीड में है तो फाइव की स्पीड में कंटिन्यू रखने के लिए उसे क्या देना पड़ेगा, उसे देना पड़ेगा एक्सटर्नल फोर्स देना पड़ेगा, जबकि ये गलत है, जबकि ये गलत है। अगर, अगर फोर्स नहीं होता, अगर फोर्स नहीं होता तो बॉडी जैसा है वैसा ही घूमता रहता। ये न्यूटन ने करेक्ट किया था, पर एरिस्टोटल ने क्या बोला था वो भी मैंने आपको बताया। अब हम चलते हैं थर्ड लॉ के थ्रू। थर्ड लॉ बहुत सिंपल है, ये तो वैसे बताने की भी जरूरत नहीं, आप लोगों को पता ही है, बहुत बार ये सब चीजें आप लोगों ने पढ़ी है। Okay, every action there is equal and opposite reaction. जैसा तुम करोगे वैसा तुम्हें मिलेगा, जैसा जो करता है वैसा उसको मिलता है, जो बोएगा वही खाएगा। तो थर्ड लॉ, सो गाइस, ये आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर ये रॉकेट वाला किया था, फिर इसके बाद हमें, हमने गन वाला किया था, रिकॉइल वेलोसिटी पढ़ा था, ये सब बहुत सारी चीज़ें। बट इसके अंदर थोड़ा इंपॉर्टेंस थोड़ा अलग मतलब बताना जरूरी है कि जो एक्शन और रिएक्शन पेयर्स होते हैं वो equal and opposite forces same line में होते हैं। सही बात है, एक्शन और रिएक्शन, अगर रॉकेट ऊपर जा रहा है और अर्थ, तो दोनों एक दूसरे लाइन में है, दोनों एक दूसरे के लाइन में ही है, समझ में आया। और जो एक्शन और रिएक्शन होता है वो दो डिफरेंट बॉडीज पे होता है, ये नहीं कि एक्शन और रिएक्शन दोनों एक ही बॉडी पे होगा। वो हो सकता है किसी की किस्मत, किस्मत की बात अलग है भाई, <laughs> हम यहाँ लॉ की बात कर रहे हैं। तो एक्शन और रिएक्शन दो डिफरेंट बॉडी पे एक्ट करता है, ये थर्ड लॉ के थ्रू हो गया। ओके, अब चलते हैं हम अपने यहाँ से जो नई चीजें आप लोगों के लिए है, फोर्सेस। ओके, तो gravitational forces, electromagnetic forces, nuclear forces and weak nuclear forces. एक एक करके एक एक चीजें मैं आपको बताऊंगा, समझाऊंगा, जो आपके लिए इतना पॉइंट इनफ है लिखने के लिए। पहली बात तो आप सभी को पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा फोर्स होता है, ये एक अट्रैक्टिव फोर्स होता है और ये पूरे यूनिवर्स में, मतलब जहां gravitational force is the universal force है ये, और साथ में इसको किसी मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती।
अगर मुझे यहाँ से जंप मारना है तो ये थोड़ी मुझे नीचे जाने के लिए कुछ और लगाना पड़ेगा, जंप मारो डायरेक्ट नीचे जाओगे। तो इसे किसी मीडियम की जरूरत, इस फोर्स के लिए किसी मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती। और ये लॉन्ग रेंज फोर्स है और साथ में ये सबसे वीकर फोर्स है, सही बात है। अब बहुत सारे बच्चे शौक हो जाएंगे, नहीं सर ग्रेविटी कैसे वीकर फोर्स है? अरे भाई अभी अभी बैठे हो ना, अभी आप लोग बैठे हो ना, चलो जंप मारो, अपने जगह पे ही जंप मारो, जंप मार पा रहे हो आराम से, हाँ मार पा रहे हो, मतलब इसके अगेंस्ट वर्क कर पा रहे हो, समझ लो। बाकी जो फोर्सेस है ना उसके, उसके अगेंस्ट वर्क करना बहुत मुश्किल है, समझ में आया? और इससे आपको अगर जंप मारने के लिए बोला जाए और या आपको बोला जाए कि माउंटेन पर चढ़ो, तो इसके अगेंस्ट आप काम कर पा रहे हो, इसीलिए ये वीकर फोर्स होता है कंपेयर टू अदर फोर्सेस। इसके बाद गाइस ये अट्रैक्टिव होता है बट रिपल्सिव नहीं होता, ये हमेशा सबको अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। और ये आपको फॉर्मूला तो पता ही होगा। अब इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस के बारे में बात कर ले और थोड़ी और इसके पॉइंट्स के बारे में बात कर ले। ओके, दो चार्ज जो रेस्ट में होता है उनके बीच में लगने वाला जो फोर्स होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स। ओके, अगर दोनों चार्ज रेस्ट में है, अगर उसके बीच में लगने वाला जो फोर्स होता है वो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इसके बाद गाइस मैग्नेटिक, दो मैग्नेटिक पोल्स है उनके बीच में नॉर्थ और साउथ, उनके बीच में लगने वाला फोर्स जो होता है वो मैग्नेटिक फोर्स होता है। फिर इसके बाद गाइस अगर कोई भी, कोई भी चार्ज मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव हो रहा है तो ऐसे फोर्स को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फोर्स बोलते हैं। कोई भी मूविंग चार्ज कहाँ मूव हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फोर्स बोलते हैं। इसके बाद गाइस अगर ध्यान दो, electric charge relative motion perform कर रहा है, कोई भी electric charge relative motion perform कर रहा है और उनके बीच में लगने वाले फोर्सेस को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। और ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होते हैं ये अट्रैक्टिव भी होते हैं, रिपल्सिव भी होते हैं, और साथ में गाइस ये स्ट्रॉन्गर होते हैं कंपेयर टू ग्रेविटेशनल फोर्सेस। ये किसके कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर होते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपैरिजन स्ट्रॉन्ग। कुछ बेसिक चीजें थी जो मैंने आपको बताया कि अगर रेस्ट में है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, फिर इसके बाद अगर मैग्नेटिक पोल्स के बीच में फोर्स लग रहा है तो मैग्नेटिक फोर्स बोलते हैं। अगर चार्ज मैग्नेटिक फील्ड के बीच में मूव हो रहा है तो उसको बोलेंगे मैग्नेटिक फोर्स। बट अगर कोई electric, electric charge relative motion perform कर रहा है और उनके बीच में लगने वाले फोर्सेस को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस। और ये अट्रैक्टिव भी होते हैं, रिपल्सिव भी होते हैं, सही बात है, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव ये सब सीन होता है। तो अगर ये इसलिए अट्रैक्टिव भी होते हैं और रिपल्सिव भी होते हैं। और ये किसके कंपैरिजन में, किसके कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर होते हैं, ये ग्रेविटेशन के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर होते हैं। और थोड़ा आगे आ जाते हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। ओके, अब गाइस देखो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बांध के रखने वाला, <laughs> मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच का जो फोर्स होता है वो जिसको उसको बाइंड करके रखता है, पकड़ के रख, पकड़ के रखता है। जैसे अभी मान लो मैं ऐसा बताना चाहूँ कि मान लो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन जैसे एग्जांपल इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दो, अब अंदर बस बचा है प्रोटॉन और दो, मान लो दो प्रोटॉन है, मान लो दो प्रोटॉन है, अब दोनों प्रोटॉन में तो सेम सेम चार्ज है, और सेम अगर चार्ज होता है तो ये एक दूसरे से क्या होता है, रिपल्शन होता है, क्योंकि अंदर न्यूट्रॉन भी है। न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन, देखो ऐसा रहता है, ये हमारा न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है और बाहर इलेक्ट्रॉन है। जैसे एग्जांपल हमने ये इलेक्ट्रॉन को हटा दिया तो अंदर बचा प्रोटॉन, और मान लो दो प्रोटॉन है, अब दोनों प्रोटॉन के अंदर सेम चार्ज है तो दोनों एक दूसरे से क्या रिपल्शन होना चाहिए, क्योंकि बाहर तो इलेक्ट्रॉन है नहीं, रिपल्शन होना चाहिए। नहीं भाई, यहाँ इसको बाइंड करके मतलब पकड़ के रखने वाला भी एक फोर्स होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच में जो फोर्स होता है जो उसको पकड़ के रखता है, और वो होता है हमारा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। और ये शॉर्ट रेंज फोर्स है और इसका रेंज है टेन टू माइनस फोर्टीन। और साथ में गाइस ये नॉन कंजर्वेटिव है। नॉन कंजर्वेटिव का मतलब क्या होता है, अभी रुके रहो, आगे अभी पढ़ने वाले हो। नॉन कंजर्वेटिव मतलब जो पाथ पे जो फोर्स है डिस्टेंस पे डिपेंडेंट होते हैं। डिस्टेंस पे मतलब मैं समझाऊंगा अभी आगे है, पर अभी याद रखो कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस क्या है, नॉन कंजर्वेटिव। अब आगे वीक न्यूक्लियर फोर्सेस, हाँ यहाँ बहुत सारी चीजें आपको समझनी है। ओके अब देखो इस, हाँ मैं यहाँ बताना चाहूंगा, चलो यहाँ एक्सप्लेन करता हूँ। ये प्रोटॉन, ये इलेक्ट्रॉन, ये है न्यूट्रॉन। ओके, कुछ केसेस के अंदर ये न्यूट्रॉन प्रोटॉन के अंदर कन्वर्ट होते हैं, और जब ये कन्वर्ट होते हैं तो इसके अंदर से इलेक्ट्रॉन और साथ में हमारा ये यहाँ लिखा न्यूट्रियन, न्यूट्रियन एमिट होता है। ध्यान, ध्यान देना, कुछ केसेस के अंदर जो ये न्यूट्रॉन है किसके अंदर कन्वर्ट होते हैं, प्रोटॉन के अंदर, और जब ये कन्वर्ट होते हैं तो दो चीजें एमिट करते हैं, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, ये दो चीजें एमिट करते हैं। और ये जो एमिट करते हैं इसको ही हम बोलते हैं beta minus, okay, beta minus decay. क्या बोलते हैं, बीटा माइनस डीके। अब प्रोटॉन भी कुछ केसेस के अंदर जब न्यूट्रॉन के अंदर कन्वर्ट होते हैं, कन्वर्ट होते हैं तो इनको बोलते हैं पॉजिट्रॉन। क्या बोलते हैं, पॉजिट्रॉन बोलते हैं। और साथ में गाइस इसको, इस पार्टिकल को बोला जाता है beta decay plus, beta decay plus. तो गाइस ये जो कन्वर्ट होने के लिए, ये जो कन्वर्ट हो रहा है और यही फोर्सेस, ये जो, जो मतलब ये कन्वर्ट होने के लिए जो फोर्सेस रिस्पॉन्सिबल है इसी को हम बोलते हैं वीक न्यूक्लियर फोर्स। क्या बोलते हैं, वीक न्यूक्लियर फोर्स। आपको दिखाई दिया न्यूट्रॉन किसमें कन्वर्ट हो रहा है, प्रोटॉन में। तो क्या करता है, दो चीजें एमिट करता है, इलेक्ट्रॉन और साथ में न्यूट्रॉन। और यहाँ जो चीजें होता है उस पार्टिकल को बोलते हैं बीटा डीके माइनस। और प्रोटॉन भी कन्वर्ट होता है जिसको बोलते हैं बीटा प्लस, ओके, पॉजिट्रॉन बोला जाता है जो एमिट करता है पार्टिकल, तो पॉजिट्रॉन बोला जाता है। और साथ में उसके पार्टिकल को हम बीटा डीके प्लस बोलते हैं, समझ में आया? और ये प्रोसेस होने के लिए जो फोर्स रिस्पॉन्सिबल है उसको हम बोलते हैं वीक न्यूक्लियर फोर्सेस। तो इतनी चीजें मैंने आपको बताई। अब आगे बढ़ते हैं, हाँ, और कुछ और मुझे बताना है कि ये जो फोर्स होता है गाइस, ये फोर्स स्ट्रॉन्गर होता है compare to, okay, compare to gravitational forces, but weaker होता है न्यूक्लियर फोर्सेस, ओके, न्यूक्लियर और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस, समझ में आया? तो इसके कंपैरिजन में क्या था, वीकर होता है, बट स्ट्रॉन्गर होता है किसके कंपैरिजन में, स्ट्रॉन्गर होता है हमारे ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपैरिजन में, और इसका रेंज टेन टू माइनस सिक्सटीन होता है मीटर। क्लियर। अब रियल फोर्स और सूडो फोर्स क्या होता है? रियल फोर्स गाइस देखो सिंपल सी बात है, मैं सौ की सीधी बात समझाना चाहूंगा। जैसे कि आप अगर आप बस में बैठे हो, बस में बैठने के बाद ब्रेक मारा गया और आप अचानक से आगे चले गए। न्यूटन बाबा ने बोला था जब तक किसी बॉडी पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा तब तक वो अपने मोशन को चेंज नहीं करेगा, बट वहां चीजें गलत हो गई। और जहां न्यूटन बाबा गलत हो गए, न्यूटन बाबा गलत हो गए, तो वहां अगर मोशन परफॉर्म हो रहा है तो समझ लो वहाँ वो जो इमेजिनरी फोर्स है ना वो सूडो फोर्स है। बंदा अपने आप नीचे गिर गया, पीछे कोई धक्का नहीं दे रहा है, पीछे किसी ने भी धक्का नहीं दिया था, फिर भी वो बंदा आगे की तरफ चला गया, तो वो इमेजिनरी फोर्स है, और वो जो इमेजिनरी फोर्स है वो है हमारा सूडो फोर्स है। तो गाइस यहाँ देखो रियल फोर्स, रियल फोर्स का एक स्पेशल ओरिजिन होता है, और सूडो फोर्स एक तरह का जर्क होता है, पुश होता है, समझ में आया। और real force, real force interaction, आपको पता है कि ऑब्जेक्ट के बीच इंटरैक्शन होता है, और सूडो फोर्स एक तरह से non inertial frame of reference में आता है, और हमें यहाँ, हमें मतलब हमें दिखाई नहीं देता भाई, अगर आपको बोलूं कि कौन पीछे से धक्का मार रहा है, तो ये इसीलिए एक इमेजिनरी फोर्स हो जाता है। इमेजिनरी फोर्स, और एग्जांपल्स मैंने कुछ लिखे हुए एग्जांपल, जो कार मतलब पैसेंजर जो कार के अंदर बैठे हैं, लिफ्ट के अंदर जब हम एक्सेलरेट होते हैं अपवर्ड और डाउनवर्ड तो भी हमें फील होता है, समझ में आया? तो ये सभी चीजें इसके साथ ही गाइस अब बात करेंगे हम conservative forces and non conservative forces. अब कंजर्वेटिव फोर्सेस क्या होता है, एक सिंपल से एग्जांपल लेके समझाना चाहूंगा। मान लो अगर मैं इसको रिलीज करता हूं तो इस फोर्स के अगेंस्ट तो ये वर्क करेगा, करेगा। अगर मैं इसको थोड़ा और नीचे ले लेता हूं तो अगर मैं इसको रिलीज करता हूं तो अगेंस्ट यहाँ वर्क करेगा, क्योंकि ये फोर्स अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। अगर मैं इसको 100 फ्लोर पे लेके चले जाता हूं, वहां से रिलीज करता हूं तो भी वर्क होगा, ये फोर्स अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, बिल्कुल करेगा सर। मतलब कहने का मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स को वर्क करने के लिए किसी भी डिस्टेंस पे डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, मतलब वहां जो पाथ होता है वो इंडिपेंडेंट होता है। तो ऐसा कोई भी फोर्स जहां वर्क करवाने के लिए पाथ पे डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं पड़ती, उसको बोलते हैं हम कंजर्वेटिव फोर्सेस। कौन से फोर्सेस? Conservative forces. अब दूसरा मैं नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस का सिंपल सा एग्जांपल लेके बताना चाहूंगा, फ्रिक्शनल फोर्स। सिंपल सी बात है, फ्रिक्शनल, फ्रिक्शन हर जगह जनरेट नहीं होता।
अगर हमें फ्रिक्शनल फोर्स जनरेट करवाना है तो उसको किस पे डिपेंडेंट होता होना पड़ता है, पाथ पे डिपेंडेंट होना पड़ता है। किस पे डिपेंडेंट, कहीं फोर्सेस ज्यादा जनरेट हो सकता है, कहीं फोर्सेस कम जनरेट हो सकता है। तो कहने का मतलब फ्रिक्शनल फोर्स किस पे डिपेंड होता है, पाथ पे डिपेंडेंट होता है। तो ऐसा जो फोर्सेस होता है वो मेरे लिए क्या होता है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस। अब आपको यहां पहले ये बता देना चाहता हूं, देखो फ्रिक्शनल फोर्सेस मैंने एग्जांपल लिया, जब सरफेस एंड बॉडी के बीच में फ्रिक्शन जनरेट होता है तो वहां एनर्जी का भी लॉस होता है, और एनर्जी का लॉस होने के वजह से यहां वर्क जितना पहले था उतना बाद में नहीं होता, इसीलिए यहां वर्क डन रिवर्सिबल नहीं होता। ओके, और यहां सेम चीज गाइस, यहां वर्क रिवर्सिबल होता है। क्यों रिवर्सिबल होता है आप देख लो, अगर बॉडी को मैं ऊपर छोड़ू, काइनेटिक एनर्जी एक बार जहां काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा वहां पोटेंशियल एनर्जी कम हो जाता है, और जहां पोटेंशियल एनर्जी बढ़ता है काइनेटिक एनर्जी कम हो जाता है। पर अगर दोनों को प्लस करो तो एनर्जी रिमेन्स कांस्टेंट होता है, एनर्जी हमेशा क्या रहता है, सेम होता है। बट फ्रिक्शन के अंदर क्या होता है, फ्रिक्शन के अंदर एनर्जी लॉस हो जाता है, और एनर्जी लॉस होना मतलब वर्क, एनर्जी मतलब ही वर्क होता है, तो एनर्जी लॉस हो जाना मतलब कि वर्क जितना पहले था उतना बाद में नहीं रहना। तो वर्क यहाँ रिवर्सिबल, यहाँ वर्क वापस जितना पहले था उतना वापस रिटर्न नहीं हो सकता, बट यहाँ रिटर्न हो सकता है। तो इसीलिए एग्जाम्पल में ग्रेविटेशनल फोर्स और इस, इसका एग्जाम्पल है हमारा फ्रिक्शनल फोर्स, ये मैंने एग्जाम्पल ले लिया। और यहाँ एकदम सिंपल सी चीजें मैंने लिखी है जो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा आसान होगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।